आज मैं आपके साथ इन छोटे छोटे प्यारे प्यारे आलू यानी कि baby potato से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मुझे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है। छोटे आलूओं को छीलना बड़ा मुश्किल काम होता है, तो आलू को छीलना नहीं है, इसे छोटे छोटे टुकड़े में काट लेना है। और इसे मैं बना रही हूँ सरसों के तेल में। तेल के गर्म होते ही इसमें पचफोरन डालेंगे, कटा हुआ लहसुन, मिर्च और तेज़पत्ता डालेंगे। जब तड़के से सोंधी सोंधी अच्छी सी खुशबू आने लगे, इसमें कटा हुआ आलू डालेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम हाई पर रखेंगे। आलू को हमें क्रंची होने तक पकाना है, इसलिए गैस का फ्लेम मीडियम हाई पे रखा है। चार पाँच मिनट आलू को पकाने के बाद मैंने कटा हुआ प्याज डाला है। प्याज को भी एक दो मिनट पका लेंगे। इसके बाद इसमें नमक और हल्दी डालेंगे। गैस का फ्लेम लो करके इसे ढक देंगे। आलू अस्सी नब्बे परसेंट पक चुका है। जब तक ये हमारा सब्जी पक रहा है तब तक मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा घी डाल के दलिया भून लिया है। इसमें दूध डालेंगे। दलिया पक रहा है तब तक इधर हमारा क्रंची और टेस्टी सा ये aalu ki bhujiya sabji बन के तैयार हो गया है। इसमें ज़्यादा मसाले वगैरह कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, ये इसी तरह बहुत टेस्टी लगता है। दलिया में मैंने चीनी और इलायची पाउडर डाल दिया है। दलिया हमारा पक गया है और भुजिया के साथ खाने के लिए मैंने पराठे बना लिए हैं। यह भुजिया सब्जी दाल चावल के साथ खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर बनाइएगा, सबको पसंद आएगा। Madhu's kitchen में आपसे बहुत जल्द मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।